दोस्तों, अगर आप खुद से ही अपना ration card बनाना चाहते हैं या फिर ration card में किसी भी मेंबर को ऐड करना चाहते हैं, ration card में किसी भी प्रकार का आप लोग करेक्शन करना चाहते हैं या फिर आप लोग ऑनलाइन शॉप चलाते हैं या फिर ऑनलाइन कैफे चलाते हैं, तो आज की इस video में दोस्तों मैं आपको बताऊंगा भारत सरकार गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा ration Emitra ID provide करवाई जा रही है। दोस्तों, इस आईडी के लिए आप अपना रजिस्ट्रेशन करके यहां से अपनी एक आईडी जनरेट कर सकते हैं। आप चाहे किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हो, अगर आप ration Emitra ID बना लेते हैं तो इस आईडी के माध्यम से आप किसी भी स्टेट का ऑनलाइन राशन कार्ड बना सकते हैं, ration card में ऑनलाइन ही करेक्शन कर सकते हैं एंड ration card में किसी भी मेंबर को हटा या फिर आप जोड़ सकते हैं। तो दोस्तों, इस video में आप लगातार बने रहे, मैं आपको complete process बताने वाला हूं। तो दोस्तों, video पसंद आए तो video को लाइक एंड दोस्तों चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए दोस्तों, video शुरू करते हैं। तो दोस्तों, इस video के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया हुआ है, आप जैसे लिंक पर क्लिक करोगे तो आप यहां पर देखोगे नेशनल फूड सिक्योरिटी के इस ऑफिशियल वेबसाइट पे आप रीडायरेक्ट हो जाएंगे, जो कि ये पोर्टल गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा डेवलप किया गया है। यहां पर आने के बाद में इधर आप साइड में देखोगे आपको साइन इन का ऑप्शन दिखाई दे जाएगा। यहां पर आने के बाद में आपको पब्लिक लॉगिन पर क्लिक करना है। आप जैसे पब्लिक लॉगिन पर क्लिक करोगे तो आपके सामने जो नेक्स्ट इंटरफेस है कुछ इस प्रकार से ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप तीन प्रकार से अपनी आईडी यहाँ पर जनरेट कर सकते हैं, अपनी आईडी यहाँ पर बना सकते हैं। यहाँ पर अभी रिसेंटली में देखोगे तो यहाँ पर एक लोगो आपको दिखाई दे जाएगा जो कि अभी रिसेंटली में यहाँ पर लगाया गया है और साथ ही साथ यहाँ पर लिखा हुआ है कॉमन रजिस्ट्रेशन फैसिलिटी। यहाँ पर आप तीन तरीके से अपनी आईडी जनरेट कर सकते हैं। यहाँ पर आप देखोगे तो अपने आधार कार्ड के थ्रू अपनी आईडी यहाँ पर जनरेट कर सकते हैं। इसके अलावा आप मैनुअल खुद से भी अपनी आईडी यहाँ पर जनरेट कर सकते हैं, अपनी पर्सनल इंफॉर्मेशन फिल करके, अपनी पर्सनल डिटेल यहाँ पर डाल के। इसके बाद में आप अपने ration card के थ्रू भी यहाँ पर लॉगिन कर सकते हैं, ration card के थ्रू भी आईडी जनरेट कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम मैनुअली ही एक आईडी क्रिएट करेंगे। तो मैनुअल आईडी क्रिएट करने के लिए आपको यहाँ पर आपको क्या करना है, sign in with login ID के नीचे यहाँ पर आप देख सकते हैं new user sign here, simply आपको इसी पर क्लिक करना है। आप जैसे न्यू यूजर साइन इन पर क्लिक करोगे तो आप यहाँ पर देखोगे एक रजिस्ट्रेशन का कंप्लीट ही पेज आपके सामने खुलकर आ चुका है। अब इस रजिस्ट्रेशन वाले पेज में आपको अपनी जो पर्सनल डिटेल्स है, पर्सनल इंफॉर्मेशन है, वो कंप्लीटली फिल करनी है। जैसे मैं यहाँ पर बताऊं तो आपको अपना फर्स्ट नेम यहाँ पर फिल करना है, आपका लास्ट नेम यहाँ पर फिल करना है, आपकी जो भी डेट ऑफ बर्थ है वो डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर फिल करना है, आपका जो भी जेंडर है वो जेंडर आपको यहाँ पर फिल करना है। इसके बाद में आपको अपनी एक आईडी बना लेनी है। ध्यान रहे दोस्तों, आपको आईडी यूनिक बनानी है। आईडी बनाने के बाद में आपको चेक यूजर पर क्लिक करना है। जब अगर आपकी आईडी अवेलेबल होगी तो यहाँ पर आपकी आईडी अवेलेबल दिखाई दे जाएगी, अन्यथा अगर आपकी आईडी अवेलेबल नहीं होगी आईडी अनअवेलेबल का पॉपअप आपको दिखाई दे जाएगा। इसके बाद में आपको मजबूत पासवर्ड यहाँ पर बना लेने हैं एंड कंफर्म पासवर्ड आपको यहाँ पर बना लेने हैं। इसके बाद में आपको यहाँ पर आधार पर ही क्लिक रहने देना है। इसके बाद में आपके आधार नंबर आपको यहाँ पर फिल करना है, आपके जो मोबाइल नंबर है वो आपको यहाँ पर फिल करने हैं। इसके बाद में आपकी जो भी ईमेल आईडी है वो ईमेल आईडी आपको यहाँ पर फिल करना है। इसके बाद में यहाँ पर आपका जो भी स्टेट है वो स्टेट आपको यहाँ पर सिलेक्शन कर देना है, आपका जो भी स्टेट है। इसके बाद में आपकी जो डिस्ट्रिक्ट है वो डिस्ट्रिक्ट आपको यहाँ पर फिल करनी है। आपकी जो भी तहसील है वो तहसील आपको यहाँ से चुन लेनी है। तहसील चुनने के बाद में आपका जो भी विलेज टाउन है वो आपको यहाँ पर फिल करना है। इसके बाद में आपका जो भी प्रॉपर एड्रेस है लाइन वन एंड लाइन टू में आपको फिल कर देना है। इसके बाद में आपकी जो भी पिन कोड है वो पिन कोड यहाँ पर फिल करना है एंड ये जो कैप्चर है इनका योग या फिर माइनस करके आपको यहाँ पर फिल कर देना है। इसके बाद में आपको कोई भी एक रिमार्क यहाँ पर फिल कर देना है। इसके बाद में इनकी दोनों टर्म्स पर आपको क्लिक करना है एंड आपको सबमिट के बटन पर क्लिक करना है। आप जैसे सबमिट के बटन पर क्लिक करोगे तो आपके आधार में जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है उस पर एक ओटीपी आ जाएगी। ओटीपी आपको फिल करके सबमिट के बटन पर क्लिक करना है। आप जैसे जैसे सबमिट के बटन पर क्लिक करोगे तो आपकी जो आईडी है वो सक्सेसफुल तरीके से यहाँ पर जनरेट हो जाएगी। इसके बाद में ऑलरेडी have a member पर आपको क्लिक करना है एंड आपने जो आईडी बनाई थी वो आईडी आपको यहाँ पर फिल करनी है, पासवर्ड आपको यहाँ पर फिल करना है एंड जो ये कैप्चर कोड है ये कैप्चर कोड आपको यहाँ पर फिल करके साइन इन के बटन पर क्लिक करना है। तो दोस्तों आप जैसे ही लॉगिन के बटन पर क्लिक करोगे तो आप यहाँ पर देखोगे आप अपनी आईडी में यहाँ पर सक्सेसफुल तरीके से लॉगिन हो जाएंगे। यहाँ पर आने के बाद में आप यहाँ पर देख सकते हैं आपकी आईडी का फर्स्ट इंटरफेस आपको कुछ इस प्रकार से दिखाई दे जाएगा। रजिस्ट्रेशन करते टाइम आपने जो स्टेट चुना था वो स्टेट का नाम आपको यहाँ पर दिखाई दे जाएगा और इस आईडी का फर्स्ट इंटरफेस कुछ इस प्रकार से दिखाई देगा। ये अभी दोस्तों रिसेंटली में सर्विस ऐड की गई है तो इस आईडी में आपको बहुत सारी सर्विस और भी देखने को मिलेगी। अभी की मैं यहाँ पर बात करूँ तो यहाँ पर आपको कॉमन रजिस्ट्रेशन फैसिलिटी पर क्लिक करना है तो आप यहाँ पर देख सकते हैं न्यू रजिस्ट्रेशन यानी नया राशन कार्ड बना सकते हैं। रजिस्ट्रेशन स्टेटस आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं एंड गेट आरसी डिटेल यानी आप अपने राशन कार्ड की डिटेल आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। आपने जितने भी राशन कार्ड बनाए हैं उन सभी राशन कार्ड का स्टेटस आप यहाँ पर देख सकते हैं। रजिस्ट्रेशन स्टेटस पर आप क्लिक करोगे तो आप यहां पर देखोगे आप इस पोर्टल के थ्रू, इस आईडी के थ्रू जितने भी राशन कार्ड बना देंगे उनका स्टेटस आप यहां पर देख पाओगे और उसके अंदर कितने राशन कार्ड अप्रूवल हो चुके हैं, कितने राशन कार्ड को रिजेक्ट कर दिया गया है। अगर राशन कार्ड यहां पर अप्रूवल हो जाता है तो यहीं से आप अपने राशन कार्ड को ईजिली डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो एक नया राशन कार्ड बनाने के लिए आपको new राशन कार्ड पर क्लिक करना है। दोस्तों अभी इस पोर्टल पर बहुत सारी सर्विसेज आपको देखने को मिलेगी जिसके अंदर आप करेक्शन कर सकते हैं, नाम ऐड कर सकते हैं, नाम हटा सकते हैं। ये सारी सर्विसेज भी आपको धीरे धीरे करके देखने को मिल जाएगी। तो सबसे पहले आपको अपने स्टेट का यहाँ पर चुनाव करना है। तो आपका जो भी स्टेट है वो स्टेट आपको यहाँ पर चुन लेना है। स्टेट चुनने के बाद में आपको सबमिट के बटन पर क्लिक करना है। आप जैसे ही सबमिट के बटन पर क्लिक करोगे अब आप यहाँ पर देख सकते हैं एक नया राशन कार्ड बनाने के लिए आपके सामने एक कंप्लीटली फॉर्म खुलकर आ चुका है। तो सबसे पहले आप यहाँ पर राशन कार्ड टाइप पर आपको क्लिक करना है। आप किस टाइप का राशन कार्ड बनाना चाहते हैं, अंत्योदय राशन कार्ड या फिर हाउस होल्ड राशन कार्ड, जो भी आप राशन कार्ड बनाना चाहते हैं वो उसका टाइप का आपको सिलेक्शन यहाँ पर कर लेना है। इसके बाद में आपको सेलेक्ट बेनिफिशियरी टाइप पर क्लिक करना है और आपको यहाँ पर राशन कार्ड के बटन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद में आपको यहाँ पर देख सकते हैं एप्लीकेशन पर्सनल डिटेल, यहाँ पर जो राशन कार्ड का हेड है उसकी का हेड है उसकी आपको पर्सनल डिटेल यहाँ पर फिल करनी है। आपके राशन कार्ड में मेल हेड है या फीमेल हेड है, जो भी उसकी डिटेल है वो डिटेल आपको यहाँ पर फिल कर देनी है।
उस हेड की आपको यहाँ पर एक फ़ोटो, एक पिक्चर आपको यहाँ पर अपलोड करनी है। ration card में जो आप हेड बना रहे हैं उसका कंप्लीट नेम जो कि आधार कार्ड में है वो कंप्लीट नेम आपको यहाँ पर फिल करना है। यहाँ पर आपको इंग्लिश और हिंदी दोनों में आपको नाम यहाँ पर फिल कर देना है। इसके बाद में जो हेड है उसका आपको जेंडर यहाँ से सेलेक्ट कर देना है, जो भी आपके हेड का जेंडर है। इसके बाद में आपके हेड की जो भी डेट ऑफ बर्थ है वो डेट ऑफ बर्थ आपको यहाँ पर फिल करना है। इसके बाद में उसकी जो मदर्स नेम है वो मदर्स नेम आपको यहाँ पर फिल करना है। मदर्स का नेम हिंदी में आपकी जो भी लैंग्वेज है वो लैंग्वेज में यहाँ पर आपको फिल करना है। फादर्स का नेम आपको फिल करना है, आपकी जो लैंग्वेज है उस लैंग्वेज में फादर्स का नेम आपको फिल करना है। हेड का जो मैरिटल स्टेटस है वो आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है, मैरिड है अनमेरिड है जो भी है वो आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है। इसके बाद में आपको नेशनलिटी पर इंडिया पर ही क्लिक रहने देना है। इसके बाद में आपके जो भी मोबाइल नंबर है एंड ईमेल आईडी आपको यहाँ पर फिल कर देना है। बाद में हेड के जो वोटर आईडी का नंबर है वो आप यहाँ पर दे सकते हैं, अन्यथा इसको खाली भी छोड़ सकते हैं। जिसके सामने आपको रेड कलर का स्टार का आइकन दिखाई दे रहा है वही इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पर फिल करनी है। इसके बाद में हेड के आधार नंबर आपको वापस से यहाँ पर फिल कर देना है। इसके बाद में आपके जो हेड की प्रोफेशनल डिटेल है वो आपको यहाँ पर फिल करना है कि जो हेड है वो क्या वर्क करता है, क्या काम करता है, वो आपको यहाँ पर फिल करना है। उसकी जो एनुअल सालाना इनकम है वो आपको यहाँ पर फिल करना है। इसके बाद में दोस्तों अगर उनकी कोई ओल्ड आरसी वगैरह बनी हुई है उसके नंबर भी आप यहाँ पर डाल सकते हैं। बीपीएल नंबर आप यहाँ पर डाल सकते हैं अगर वो बीपीएल या फिर एपीएल में है। इसके बाद में आपको यहाँ पर कंसल्ट देना है एंड सेव एंड कंटिन्यू के बटन पर क्लिक करना है। आप जैसे सेव एंड कंटिन्यू के बटन पर क्लिक करोगे तो इसके बाद में आप यहाँ पर देखोगे आपके सामने नेक्स्ट स्टेप ओपन हो जाएगी एड्रेस डिटेल्स की। तो आपका जो भी कंप्लीट एड्रेस डिटेल है वो कंप्लीट एड्रेस डिटेल आपको फिल कर देना है। इसके बाद में आपको एडिशनल डिटेल यहाँ पर फिल करना है। इसके बाद में आरसी मेंबर यानी कि आप जिस व्यक्ति का ration card बना रहे हैं उस व्यक्ति के परिवार में कितने मेंबर है उन सभी के मेंबर को आपको यहाँ पर वन बाई वन करके ऐड करना है। मेंबर्स की जो डिटेल है, आधार कार्ड होना चाहिए, उनकी फ़ोटो होनी चाहिए, उनकी बैंक डिटेल होनी चाहिए। ये जो डॉक्यूमेंट है उन सभी व्यक्तियों को, परिवार में जितने भी व्यक्ति है उन सभी व्यक्तियों का होना चाहिए। इसके बाद में आपके ration card का आपको प्रीव्यू देखना है। सब कुछ ठीक होने के बाद में आपकी जो एप्लीकेशन है वो यहाँ पर फिनिश हो जाएगी और आपको एक आपको एक एप्लीकेशन रेफरेंस नंबर मिल जाएंगे। उस एप्लीकेशन रेफरेंस नंबर के माध्यम से आपको अपने ration card का स्टेटस चेक करना है। और स्टेटस चेक करने के लिए आपको एप्लीकेशन कोड जो आपको मिलेंगे वो आपको यहाँ पर फिल करना है एंड आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। इसके अंदर आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको अप्रूवल एप्लीकेशन दिखाई देगी, ड्राफ्ट एप्लीकेशन दिखाई देगी, पेंडिंग फॉर अप्रूवल आपको दिखाई देगा एंड रिजेक्ट एंड एप्लीकेशन आपको यहाँ पर दिखाई देगी। तो दोस्तों कुछ इस प्रकार आप राशन ई Mitra की आईडी यहां से बना सकते हैं और ration card से जुड़े सभी काम आप यहां से कर सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो के अलावा आपका और भी कोई कंफ्यूज या फिर सवाल जवाब है तो नीचे कमेंट सेक्शन में लिखकर मुझसे पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं दोस्तों ऐसे ही किसी नए हेल्पफुल और एक नई वीडियो के साथ में। अभी के लिए जय हिंद, जय भारत।